हेलो दोस्तों मैं सिविन इंजिनिया दिलिप मातों आज मैं एक घर का 3D डिजाइन लेकर आया हूँ जिसका साइज है 20 फिट बाई 36 फिट 9 इंच ये घर का डिजाइन मेरा एक क्लाइन महिस जी के लिए डिजाइन किये है फरण इसका 20 फिट दिया हूँ और लंबाई 36 फिट 9 इंच है इस घर का ग्रांड फ्लोर में दो बेडरूम एक डाइनिंग एक किचेन दो टोलेट एन बातरूम और एक स्टेर केस है फास्ट फ्लोर में सैम है जो जो ग्रांड फ्लोर में है दोस्तों इस वीडियो में इस घर का बीम डिटेंस का जानकारी दिया जाएगा और इ दोस्तो यह है घर का फ्रांट अलिवेशन डिजाइन आप देख सकते हो यह सिंपिन सा डिजाइन कोई भी मिस्ट्री देख के बना सकता है यह है बांडरी वाल का डिजाइन आप देख सकते हो यह है में गेट आप डिजाइन देख सकते हो फ्रांट का सिंपिन सा है यह है घर का में डॉर यहां से आप घर के अंदर एंटर कर सकते हो यह आप देख सकते हो घर का सिरी है इस तरीके से दिया हुआ है फास्ट फलोर में जाने के लिए सिली के नीचे एक सोफा सेट पोवाइड किये हैं बेटने के लिए आप देख सकते हो दोस्तो यह है गर का पहला बेडरूम साइज 10 फिट बाई 13 फिट 6 इंच आप देख सकते हो यहाँ एक विंडो पोवाइड किये हैं चार फिट बाई 13 फिट 6 इंच साइज का वेंटी नेशन के लिए यहाँ एक और विंडो पोवाइड किये हैं आप देख सकते हो यह है पहला बेडरूम का एटा स्टोरेटन बातरूम साइज 6 फिट 6 इंच बाई 13 फिट 6 इंच यहाँ एक और फिट बाई और फिट साइज का वेंडो पोवाइड किये हैं वेंटी नेशन के लिए दोस्तों यह है गर का दूसरा बेडरूम साइज 10 फिट बाई 13 फिट 6 इंच आप देख सकते हो यहाँ 4 फिट बाई 3 फिट 6 इंच साइज का वेंडो पोवाइड किये हैं वेंटी नेशन के लिए यह है दूसरा बेडरूम का एटाइस टोलेटन बातरूम साइज 6 फिट 6 इंच बाई 3 फिट 6 इंच यहां डेर्ड फिट बाइ डेर्ड फिट साइज का उइंडो पोवाइड किये हैं बेंटिनेशन के लिए दोस्तो यह गर का किचर रूम साइज 9 फिट 6 इंच बाइ 8 फिट 1 इंच यहां तीन फीट बाई तीन फीट साइज का उइंडो पोवाइड किये है पेंटिनेशन के लिए आप देख सकते हो एल सेप में किचल पार्टफरम पोवाइड किये है यह है गर का डाइनिंग रूम साइज गारो फीट पाँच इंच बाई आठ फीट एक इंच यहां एक वास बेस इन फोवाइड किये है हाथ दोने के लिए दोस्तो इस गर में 12 कलम है सभी कलम का साइज 9 इंच बाई 12 इंच है इस गर बनाने के लिए लगबग 20 लाग कस्ट पड़ेगा आप इस गर का प्लान वीडियो में डाउनलोड कर सकते हो लिंक डेस्किप्शन में है दोस्तो एही ते हमार आज का सिंपिन से घर का डिजाइन वीडियो कैसा लगा कामेट करके जरूर बताना वीडियो को आन तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवत जय हिंद